हेलो व्यूवर्स, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आपका Harsha Terrace garden में। जैसे कि शुरुआत करते हैं इन प्यारे से विंटर के प्लांट के साथ, स्वीट एलेसम, स्वीट एलेसम के साथ। बहुत ही प्यारे फूल लग रहे हैं वाइट कलर के, मान लीजिए जैसे बर्फ़ के छोटे छोटे टुकड़े लग रहे हो। तो आज छोटा सा मैं अपना ओवरव्यू दूंगी टेरेस का, जो विंटर के फूल खिले हुए हैं वो सारे फूल मैं आपके साथ शेयर करूंगी। ये सारे फूल आप देख सकते हैं, ये मैंने सीड से ग्रो किए थे। कई सारे ना फूल निकले भी नहीं हैं क्योंकि मैंने सीड से ग्रो किए हुए हैं। तो इस बार कहीं आना फूल कम भी निकले हैं। पहली बार मैंने सारे ऑनलाइन सीड यहाँ से मंगवाए थे। वैसे तो जब भी मैं नर्सरी जाती हूँ तो पौधे लेके आती हूँ, पर इस बार सोचा मैं बहुत सारे आना प्लांट लगाना चाहती थी, तो इसीलिए मैंने आना सारे ही सीड ग्रो किए हुए हैं। ये देखिए जीना जीनिया के प्लांट बहुत ही प्यारे पौधे लग रहे हैं। येलो कलर है, वाइट कलर है। कई सारे प्लांट थे जो मेरे मर गए क्योंकि अचानक से एक दिन बारिश हो गई। बहुत सारी मैंने सीडलिंग लगाई थी, लेकिन बीच में अचानक से है ना इतनी बारिश आ गई ना, मतलब मान लीजिए नवंबर का ही महीना चल रहा था, ये एक वाइट कलर का है, और मेरी कहीं सारी जो सीडलिंग थी वो फिर मेरी ख़राब हो गई टेरेस पर। पर जो सारी बच गई थी वो सारी मैंने लगा दी थी। जैसे स्वीट एलेसम का पौधा है, जीनिया का पौधा है, और ये देखिए कितना प्यारा मेरा पौधा लग रहा है, ये भी बहुत ही प्यारा पौधा है। और ये मेरा नेस्टेशियम का प्लांट है। इसके जितने मैंने सुना है येलो कलर के और ऑरेंज कलर के फूल आते हैं। फ़िलहाल फूल तो नहीं आए हुए हैं, पर मुझे ये ना इसके पत्ते बहुत ही प्यारे और अच्छे लग रहे हैं। इसके मुझे दस सीड मिले थे और दस ही ना सीड मेरे ग्रो हुए थे, पर बहुत सारे सीड ऐसे थे जो बारिश में मेरे ख़राब भी हो गए। उसके बाद ये देखिए यूडिफा मिली का प्लांट, इसमें भी बहुत अच्छे फूल खिलते हैं। वैसे तो लोग बोलते हैं इसमें गर्मी में फूल खिलते हैं, पर मेरे यहाँ तो इसमें विंटर में ही हमेशा फूल खिलते हैं। एक ही प्लांट था जिससे मैंने कई सारे प्लांट खिलाना बनाए हुए हैं। तो छोटा सा वीडियो है और अपडेट है ये गुलदाउदी के प्लांट्स। मैं अपने जो भी है ना टेरेस पर फूल खिले हैं, अभी December का महीना चल रहा है, बस आखिरी वीक है, तो मैं अपनी थोड़ी सी संडे की अपनी है ना दिखाना चाहती थी जो भी अपडेट है, कौन से कौन से फूल खिले हैं। और ये जितने भी फूल हैं मैंने अपने है ना हाथों से सीडलिंग से लगाए हैं। हाँ, गुलदाउदी का प्लांट है जो मैंने है ना बाय किया था, आपको वो बताया था मैंने एक वीडियो में। तो इसमें जितने सारे है ना सूखे हुए फूल हैं, सबसे पहले तो मैं निकाल दूंगी। जितना हम इसके सूखे हुए फूल निकालेंगे, इसकी पिंचिंग करते रहेंगे, उतनी ज़्यादा ब्रांचेस आएंगी। ये देखिए छोटे छोटे से इसमें सीड आना बनेंगे, अभी तो हमें सीड नहीं चाहिए। तो ये सारे फूल खिले हुए हैं, कितने प्यारे प्यारे आना प्लांट लग रहे हैं। इसका भी मैंने आपके साथ वीडियो शेयर किया था।
बहुत ही टेरेस पर प्यारे फूल खिल रहे हैं, विंटर का महीना है। कई सारे तो ऐसे भी प्लांट हैं जिनमें अभी फूल नहीं आए हुए हैं, क्योंकि है ना मैंने सीडलिंग ग्रो की थी तो हमारे यहाँ कभी गर्मी है कभी बारिश है, आपको पता है कैसा चलता है। और मेरा ये देखिए डेंथस का प्लांट है ना, दो दिन पहले तो इसमें अच्छी खासी फ्लावरिंग हुई थी, पर मैं आपके साथ वीडियो नहीं शेयर कर पाई, तो ये सारे फूल सूख गए हैं जो मैं पहले निकाल दूँगी। ये भी बहुत ही मेरा प्यारा है ना, ये करीबन तीन साल पुराना है। जैसे ही है ना गर्मी आती है मर जाता है, लेकिन अपने आप जैसे ही विंटर आती है तो ये अपने आप ही उग जाता है। और ये सारी सीडलिंग है जो थोड़े दिन पहले मैंने लगाई हुई थी पिटूनिया की सीडलिंग। पिटूनिया की तो इतनी सीडलिंग है, हाँ फूल नहीं आएंगे लेकिन इतनी सारी सीडलिंग है तो मैं ही है ना लगाने के लिए हैरान हो गई हूँ। और ये मेरी कैलेंडुला की सीडलिंग है, पत्ते तो बहुत ही अच्छे आए हैं, बड़े हो गए हैं, लेकिन अभी भी मुझे नहीं लगता इनमें कोई है ना सीड सॉरी फ्लावर वगैरह कुछ बनने वाला है। पर इसके ना बहुत सारे प्लांट मैंने बना लिए हैं, कैलेंडुला के प्लांट हैं, जीनिया के प्लांट हैं, कई सारे तो ऐसे भी हैं जिनके मुझे नाम नहीं याद आ रहे हैं। ये देखिए पिटूनिया जो घर के सीड हैं अभी उनमें फ्लावरिंग भी होने वाली है। छोटे छोटे से है ना, मुझे लगता है पर्पल या ब्लू कलर के हैं, क्योंकि अगले साल मैंने पर्पल, ब्लू, रेड और पिंक ये चार कलर लिए हुए थे। ये देखिए मेरा सीडलिंग से लगा हुआ डेलिया, इसमें भी अच्छे खासे बर्ड्स निकल आए हैं, बहुत ही प्यारे लग रहे हैं। मेरे पास करीबन तीन प्लांट हैं डेलिया के, और उसमें से दो में तो बर्ड्स आ गई हैं, एक में आना देखिए दो इसमें लगे हुए हैं जिसमें अच्छे खासे बर्ड्स आ गए हैं। इसमें एक भरा वाला आया है, मैं वेट कर रही हूँ इसमें फूल कौन से निकले हैं, क्योंकि विंटर के जब मैं प्लांट लेने जाती हूँ ना तो हमारे यहाँ डेलिया का ही प्लांट सिर्फ वन फिफ्टी का आता है। ये देखिए इसमें कोई आना बर्ड्स नहीं बना हुआ है, ये भी डेलिया का प्लांट है, पर ये छोटी सी मुझे लगता है बाल्टी में लगाया है कम मिट्टी में, तो इसके वजह से शायद इसकी ग्रोथ नहीं हो रही है। यानी अगर हम यहाँ आना एक पौधा भी लेने जाते हैं ना तो कम से कम पच्चीस रुपये से कम नहीं मिलता है। ये भी मेरा कैलेंडुला का प्लांट है। और ये हाँ इसका मुझे नाम नहीं पता है, ये देख रहे हैं इसके पत्ता नहीं, क्योंकि पत्ते जल रहे हैं सड़ रहे हैं, मुझे समझ में नहीं आ रहा है। शायद लगता है मुझे इसका ओवर वाटरिंग हो गई है, क्योंकि कभी कभी क्या होता है हम बच्चों को भेजते हैं ऊपर पानी डाल के आओ, तो मुझे लगता है मेरी है ना बच्चियों ने ज़्यादा ही पानी डाल दिया है, जिसके वजह से ये ख़राब हो गए हैं। तो इसके जितने भी पत्ते ख़राब हो गए हैं मैं सबसे पहले निकाल दूँगी। इसमें भी बर्ड्स आना शुरू हो गया है, पर इसका मुझे नाम नहीं पता है। जैसे ही इसमें फूल आएंगे तो मैं आपको बताऊंगी इसका नाम। बहुत ही प्यारे पर छोटे छोटे से अभी है ना फ्लावर खिले हुए हैं, कई सारे ये पॉपी के सीड हैं, यानी जितने भी मैंने ऑनलाइन सीड मंगाए थे ना सब लग गए थे। पर वहाँ पर एक था कि मौसम कभी धूप कभी बारिश, तो वहाँ थोड़े ख़राब हो गए। और फिर कभी मेरे पास गमलों की कमी थी, तो उसके वजह से कहीं ऐसे पौधे हैं जो मैं लगा नहीं पाई। देखिए इस एक छोटे से प्लांट में मैंने, एक छोटे से गमले में मैंने चार प्लांट डाल दिए, क्योंकि मेरे पास कितने भी मैं गमले लूँ फिर भी कम पड़ते हैं। कई सारे तो मैंने वेस्ट मटेरियल में भी डाले हैं, जैसे ये देखिए छोटी छोटी बोतल्स में कैलेंडुला डाल के रखा है। बहुत सारे कैलेंडुला मेरे यहाँ लगे हुए थे, और ये छोटा सा मेरा प्राइम रोज़ मतलब छोटे छोटे जो भी मेरे हाथ में आता है विनाइल की बोतलें जो भी आता है, डब्बा वगैरह मैं डाल देती हूँ। तो ये छोटे से विंटर के प्लांट हैं जो मैंने टेरेस पर लगाया है और ये एक नीचे गजानिया का प्लांट है। और ये भी प्लांट है, इसके पत्ते मुझे बहुत अच्छे लगते हैं क्योंकि मैंने इतने सारे flower, dog flower, ice flower इतने सारे लगाए थे, चालीस तरह की मैंने सीडलिंग लगाई थी। इनमें से कई सारे ऐसे आना पौधे हैं जो हमारे यहाँ तो मिलते भी नहीं हैं, क्योंकि मैंने इसे जो आए थे ना नाम ऑनलाइन सीड तो इसे नाम भी मैंने नहीं देखे हैं। बहुत ही ये भी मुझे मुर्गा मुर्गा प्राण पौधा जो बोलते हैं ना फूल, मुझे वो लग रहा है, मैंने सर्च किया था, इसमें छोटा सा भी फूल आ रहा है, बिल्कुल छोटा सा, मतलब मुझे लग रहा है इसमें छोटी सी कली खिल रही है। तो बहुत ही प्यारे फ्लावर हैं, कई सारे प्लांट हमारे यहाँ तो मिलते भी नहीं हैं, जैसे सिंपली पेटूनिया हुआ, पेंसी हुआ, डॉग फ्लावर हुआ, तो ये सारे ही मिलते हैं। और ये देखिए गर्मियों का पौधा है, पर विंटर में कैसे ये आना आ गया है, मतलब इसको ना सबसे पहले आना है भाई, विंटर के पौधे आए हैं तो मैं क्यों नहीं आऊँ। तो ये मेरा बुगेनविला का पौधा जो अक्सर गर्मियों गर्मियों में खिलता है और छोटा सा मेरा पौधा जिसको मैंने कटिंग से लगाया हुआ था, वो इतना प्यारा हो गया है। कितने स्वीट एलिसम के तो इतने सारे मेरे पास पौधे हैं, आप देख सकते हैं। कहीं सारे जगहों में मैंने जगह जगह पर छोटे छोटे गमलों में हर जगह मैंने डाल दिया है कहीं सारे। और पेटूनिया की भी बहुत सीडलिंग मेरे पास बच गई है, पर अब इनको मैं रिपोर्ट नहीं करूँगी क्योंकि वैसे भी December का महीना तो पूरा होने वाला है, तो इतने सारे मैं कहाँ करूँ। ये देखिए थर्मोकोल का बॉक्स हुआ। चलिए आपको मैं अपना दिखा दूँ। रोज़, अब रोज़ के बिना तो टेरेस का आना गार्डन ही आना अधूरा है। ये देखिए पिंक कलर का रोज़ कितना प्यारा लग रहा है, मस्त छोटा सा पिंक कलर का फूल और इसमें अच्छी खासी खुशबू है। और एक मैं और आपको दिखाती हूँ जो मैंने अभी बाय किया था, ये देख सकते हैं। इसकी ख़ास बात मुझे ये लगी, देखिए आपको दिखाई दे रही कल येलो कलर, जब मैंने ये लिया था माली से तो ये मुझे ना येलो कलर ही फूल मिला था, लेकिन मैं घर पर येलो था, लेकिन दो तीन दिन के बाद ये बिल्कुल वाइट फूल हो गया। तो येलो में से कैसे वाइट हो जाता है, ये कलर चेंजिंग एक प्लांट है, तो बहुत ही प्यारा ये प्लांट है। तो बस ये छोटा सा ओवरव्यू था जो मैं टेरेस पर दिखाने वाली थी। हूँ। अभी तो विंटर का महीना चल रहा है, अभी तो फूल खिलने वाले हैं और हमारे टेरेस पर अभी भी बाहर आने वाली हैं फूलों के। तो आज के लिए इतना ही। अगर मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा, साथ में सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और हाँ, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि वीडियो कैसा लगा हो। आज के लिए इतना ही। आप भी इंजॉय कीजिए छोटी छोटी सी पौध लगा कर ऐसे फूलों की। बाय।